हलो गाइज कैसे हैं आज हम बात करने जा रहे हैं कि मार्केट में तेल की बैलू क्या चल रही है और कितनी घटोती हो रही है और कब बढ़ोती हो यह है पिछले महीने हम मैं के अगर हम बात करेंगे तो गौर्मेंट ने 6,60,000 तेल की आयाद की थी जिसमें की कच्छी पकी घणी तेल की बढ़ोती घटोती देख रहे हैं और तेल की सौटेस के कारण खाद के कारण क्या हो रही है तेल महंगा होता जा रहा है क्योंकि तेल बहुत ज़ादा पहले 160 रुपे अब कई गुना ज्यादा कीमत बढ़ गई है अगर हम तेल घनी की बात करें आखरी दिन की तो 2405 रूपे और 2510 यानि 15 किलो पे आकर बंद हो गया था सरसो पक्य घनी के अगर हम बात करें तो इसकी बढ़ोतरी हो गई है 2385 से 2465 रूपे प्रति टन हो गया है यह मार्केट की भाव रही जो की सरसो की तेल में और जब हमारा आयात किसी बीचीज की बहुत जादा होती है और भारत में आपको पता है कि इसकी क्या सौटेज हो चुका है सौटेज के कारद तेल महंगाई से बीक रहा है तो यह थी हमारी तेल की कीवत अगर आपको इस लाइक करने और शेर करने बिल्कुल भी ना विलेटिंग देन बाय थेंक्यू